अब जो है 2020 के जाने का टाइम आ चुका है बस थोड़ा सा समय बाकी है जो मैं यह देखना चाहती हूं कि आने वाला समय आने वाला यह जो है वो हम सभी के लिए क्या ब्लेसिंग्स लेकर आ रहा है किस तरह की ऑपोर्शनेटीज मिलने वाली है किस तरह की जो है न्यू प्रॉग्रस होने वाली है लाइफ में किसी की लव लाइफ में या किसी की प्रॉफेशनल लाइफ में या जो भी ऑप्स्टिकल्स हैं वो क्या से दूर होंगे सो हम एक पॉजिटिव एनरजी को जो है आप लोगों के साथ शेयर करना चाहते हैं और मैं यहाँ पर शुरू करूँगी एयर साइन से और धीरे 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 मैं वीडियोस आपको डालती जाओंगी और आप प्लीज चेक करते जाहिए कि आपकी जॉड एक साइन के हिसाब से आपको जो है वो चेक कर सकते हैं कि आपकी कौन सी राशी है उसके हिसाब से आप चेक कर दीजे तो अब मैं जो है यहाँ स्टार्ट करूँगी एयर साइन से यह सो फ्रेंट सम स्टार्ट करते हैं हमारे एर साइन से जो कि होते हैं जैमनी लीब्रा एंड एक्वेरियस ठीक है सो हम देखते हैं कि इन जो हमारे एर साइन है इनकी राशी जो है उनके हिसाब से इनका न्यू यर जो है कि यानि तूटसड च्वेंडिवन जो है तो हजार एक्टिस कैसा रहने वाला है इनके करियर में क्या सफलताइ मिलने वाली हैं और इनकी प्रोफेशनल लाइफ इनकी परस्नल लाइफ सभी कुछ देखेंगे चलिए देखते हैं सो स्राट करती हूं मैं जैमिनी से यानि मिथुन राशी अगर मैं यह कहूं कि जो मिथुन राशी है उनकी लाइफ में काफी स्ट्रगल रहा है काफी टाइम से साल काफी सीखने का भी रहा काफी लर्णिंग का टाइम था थोड़े ऑप्स्टिकल्स भी थे स्ट्रगल भी थे लेकिन बखूबी उन्होंने खुद को निखारा और खुद को ग्रो किया ग्लो किया सो यह साल जो था यह कुछ सिखा कर गया हम सभी को सिखा के गया सो तेखत पर्सनल लाइफ में परोफेशनल लाइफ में और इनकी हेल्थ वाइज और यदि मैं यह देखना चाहूं कि एक आउटकम एक आउटकम मिलेंगे ओके सो जैमिनी राशी वालों के लिए मैंने कार्ट्स जो है वो निकाल ली है फ्रेंट्स सो मैं बता देती हूं आपको क्या क्या कार्ट्स आपकी आए हैं ठीक है जैमिनी देखे पर्सनल लाइफ की चीजों को लेके आप अभी तोड़े सा डिप्रेस हैं और परिशानी है मतलब आप समझ नहीं पा रहे हैं कि आप अपना जो ओफर है वो किसको देंगे किस से मारेज करनी है या किस से जो है रिलेशन्शिप को आगे प्रसीड करना है यहाँ पे आप कुछ सोच विचार करते भी नजर आ रहे हैं थोड़ी सी स्ट्रेस है इस चीज को लेके क्योंक परिशनल लाइफ में अच्छा कर रहे हैं लेकिन परस्नल लाइफ में चीजे वह इतनी ग्रोव नहीं हो पा रही है और आप की लाइफ में अगर कोई इंसान है वो क्याप्रिकॉर्ण भी हो सकते हैं ठीक है यहां जैमिनी आपका भी साइन आ गया है यह जैमिनी जौरी एक साइन के लिए होता है वह सकते हैं मदलेक यह गाइडı सकते हैं आपके परसन है आपको लेक cap вы काफी पैशनेट है आपको लेकर यह यह रिलेशन्शिश्प काफी पैशनल तरीके से चलता है लेकिन आप थोड़ से साड है शायद आप टाइम भी नहीं दे पा रहे हैं या फे चीज़ें उतनी ग्रो नहीं हो रही है लेकिन आने वाने जो टाइम जो है उसमें कुछ ना कुछ चेंजिस जरूर होंगे क्योंकि यहां पर जो है यह डिवाइनली गाइडेड कन कनेक्शन है यह आपके सितारों में लिख दिया गया है ठीक है अगर मैं प्रोफेशनल लाइफ की बात करूं तो सिंगल्स के लिए भी देख लेते हैं अगर कोई सिंगल है तो उनकी जो लव लाइफ है वो कैसी रहेगी सिंगल्स के लिए भी कोई ना कोई रिष्टा आता हुआ मुझे नजर आ रहा है कोई ना कोई उनसे बात करना चाहता है उनसे ट्रैवल करके मिलना चाहता है तो डेफिनेटली सिंगल्स के लिए भी यहां पर जो है ऑपरशनेटीज आ रही है अब हम बात करते हैं जैमनी की प्रोफेशनल लाइफ की मैंने जैसे कहा कि जैमनी जो है वो जगलिंग कर रहे हैं अभी उनको थोड़ा सा जगलिंग का टाइम है प्रोफेशन में वो जो है सोच नहीं पा रहे हैं समझ नहीं पा रहे हैं प्रोफेशनल लाइफ में भी सकता है यहाँ सब्सक्राइफ हो सकता है या फ्रोफेशनल लाइफ में भी तोह चाती है लेकिन हे breeds हमेगो वह च Guru कि लिवाएटी मिलेगी कि ना कुछ और आप अपने लाइफ में जो हैं माजिक क्रियर्ट कर पाएंगे यू आर。 अपनी लाइफरेशनली ग्रो करेंगे वह एक मैजिक क्रेयेट करेंगे अपने लाइफ में वह इतने बहुत है कि वो लोग manifest भी कर सकते हैं जो भी चीज वो अपनी लाइफ में चाहते हैं वो manifest कर सकते हैं ठीक है जो जिनको भी manifestation आता है थोड़े struggling है लेकिन अच्छा है सब अगर हम health की बात करें तो आपको कुछ negative लोगों से aware रहने की जरूरत है जो कि नहीं चाहते कि आप progress करें जो कि नहीं चाहते कि आप अपनी life में अच्छा करें कुछ लोग जो हैं वो आपको दूर से भी देख रहे हैं watch कर रहे हैं कि आप किस तरह की activity कर रहे हैं आप किस तरह आगे बढ़ रहे हैं और कुछ लोगों को वो चीज अच्छी नहीं लग रही है so be aware of that the negative energy and please focus watch what kind of energies around you okay और हो सकता है कि आपकी जो यहां पर कार्ड जो आया है यह two of wants का आया है so आपको जो है बहुत जादा लंबा सोचने की ज़रूरत नहीं है जितना आप ज्यादा लंबा सोचते जाएंगे उतना आप stress में आएंगे so आप जो छोटी छोटी चीज़ों को खुशियों को enjoy कीजिए ठीक है उससे आपकी health भी अच्छी बनी रहेगी यहां पर मैंने outcome लिया था तो outcome में यह है कि आपको अपनी strength बना के रखनी है कुछ भी चीज़ का option हो कुछ भी चीज़ों आपको अपनी strength बना के रखनी है ठीक है और दूसरी बात यह आप self love में रही है आपको abundance money और सब कुछ मिल रहा है ठीक है तो बस आपको थोड़ा सा stress नहीं लेना है that is very important for Gemini और हाँ traveling भी हो सकती है आपकी अगर आप foreign trip में जाना चाहते है तो foreign trip का भी card है ठीक है Gemini is so be ready for traveling also देखें यहां पर भी आपकी आप ही की energy आ गई है बहुत ही divinely guided connection है so सब कुछ अच्छा है जो भी आपके gifts हैं जो भी आपका passion है वो उनको share कीजिए और अपनी life में और इश्वर यहीं चाहते हैं कि आपके जितने भी gifts हैं अगर आप spiritual person है तो आपके जो भी gifts है उनको share कीजिए आपका कोई passion है hobby है उसको share कीजिए और आगे बढ़ी है life में और अपनी inner voice की सुनिए इधर उधर की मत सुनिए कि लोग क्या कर रहे हैं कैसे कह रहे हैं क्यों कह रहे हैं आप अपनी inner voice की सुनिए तो सफलता आपके कदम चुमेंगी ठीक है जैमिनाई सो यह आपका था 2021 का I hope you like it and kindly like share and subscribe my channel and stay happy and stay blessed hello friends अब अग्डी जो राशी है मैं जिसके बाए में बताने चाहरी हैं वह है Libra air sign Libra Libra की देखते हैं कि क्या कह रहे हैं सितारे very intense energy health wise outcome okay okay so friends let's talk about first personal life of Libra so Libra आप जो है इस तरह की energy में है king of swords की energy है थोड़ा सा angry energy है anger को release करना है आपको ठीक है 2021 में एक जो ब्लंट्ली energy है cool रही है काम रही है इस तरह के energy में आपको नहीं रहना है आप कुछ decision चाहते हैं लाइफ में पर्सनल लाइफ में आपको decision चाहते हैं यहां पर टावर कार्ट भी आ रहा है आपके लिए divine का interfere होगा और आपको बोला जा रहा है कि चीजों को बहुत maturity के साथ लीजिए अगर personal life की बात करूँ तो आपको अगर आप marriage करना चाहते हैं यदि आप चाहते हैं आपकी marriage हो तो चीजों को responsibility के साथ लेना सीखिए जो भी person को आप like करते हैं उनको जाके बताइए कि yes I want to marry you तो एक responsible जो person है उसकी तरह आपको behave करना है mature person की तरह behave करना है controlling नहीं होना है आपको dominating नहीं होना है यह energy थोड़ी ऐसी होती है तो ठीक है और आपको अपने anger को release करना है जो singles हैं उनके लिए भी कोई ना कोई offer आ रहा है कोई ना कोई इंसान उनको offer देना चाहता है वो उसके कि बारे में सोच विचार कर रहा है अगर कोई already relationship में है और अगर जो नहीं भी है तो भी उनके लिए offer आ रहा है divine की तरफ से ठीक है लीब्रा अब we are talk we are let's talk about your professional life so yes यहां पर कोई ना कोई offer जो pages होते हैं वो message देते हैं तो call message वगर आपको मिल सकती है job के regarding आपके business के regarding और यहां पर कुछ new beginning भी मुझे दिखाई दे रही है you take a leap of faith you want to take a leap of faith and take the things in a positive way okay okay friends so हम यह बात कर रहे थे कि आपकी life जो है उसमें professional life में एक new opportunities आपको मिलती हुए मुझे यहां पर नजर आ रहे हैं और divine आपको bless कर रहे है take a leap of faith and professional life में यह आप job के बारे में को सोच रहे है new job चाहिए new business चाहिए तो आपको start कर सकते हैं यहां पर new opportunities का काट है health के regarding अगर बात करूं किसी की life में अगर health के कुछ issues है तो उनको भी aware रहने की थोड़ी ज़रूरत है और अगर किसी के issue बहुत जादा है तो वो release भी हो सकते हैं ठीक है क्योंकि यह movement का card है अगर आप doctor से consult कर रहे हैं तो definitely आपकी health जो है वो ठीक हो जाएगी और यहां मैं एक outcome की बात करूं तो यहां पर आप stress लेते वे बहुत दिखाई दे रहे हैं मुझे हो सकता है आप अपने pentacles को लेकर stress में है या किसी भी तरह का outcome में यह card आया तो please इस तरह की energy में नहीं रहना है लिब्रा और मनी है abundant है so don't worry about the things आप pension मत लीजे abundance का card है so आपके energies जो है वो अच्छी है किसी भी तरीके का stress और anxiety जो है वो इस तरह की चीजों को लेने की जुरूर नहीं है तो देखते हैं आप और क्या करना है आप अपने आपको suppress बत कीजिए ठीक है यानि कि आप जो भी शेयर करना चाहते है जिस से भी शेयर करना चाहते है वो शेयर कीजिए अपने आपको वेडियों में बाग के मत रखिए थोड़ा free कीजिए अपने आपको और अगर किसी की guidance चाहिए जरूर से guidance लीजे हेल्थ के रिगार्डिंग हो परसनल लाइफ प्रोफेशनल लाइफ हो ट्रस्टवर्थी जो लोग है आप उनसे गाइडेंस लीजिए इंजल भी आपको यहां गाइड कर रही है सो एट्स वेरी गुड़ एनर्जी ठीक है सो यह रिडिंग थी मेरी लीब्रा के लिए आई होप यू लाइक इट कांड़ी लाइक शरेंड सब्सक्राइब है च्रैनल एंड स्टेय हैपी एंड स्टेय बलेस्ट करूंगे हमारे एर्साइन जो एक वेरियस हैं ठीक है उनके एनर्जी कैसी रहने वाली है लैश्ञ लूसी सब्सक्राइब है बहля करें से परस्ट लाइफ के बार के वारे में अगर हम बात करें तो यहां पर पर परस्ट लाइफ के लिए का फी टेंशन लेते वह नजर आ रहे हैं खोड़ी बलाक एनर्जीज है जो नेगिटिव इनर्जी होती है जिन को बोलते हैं यह57 कप हैं यह object है लेकिन आप अपनी Suppose पॉसिटिव एनरजी कदिक कि नहीं पा रहें क्या एकशीपने आ इकनियाप को निगेटिविटि यहां पर आपको equal giving take करना है, आपके लिए remedy है, आप थोड़ा दान कीजिए कि जो लोग जिनको असली में ज़रूरत है कि किसी चीज की तो आप उनको दान कीजिए, थोड़ा charity कीजिए और equal giving take में रहिए, पर्सनल लाइफ हो, professional life हो, feeling हो, emotion हो, ठीक है, तो आपको personal life के लिए यह बोला जा रहा है, यह definitely आपके लिए जो है love life में कोई ना कोई साथी आ रहा है, यह Gemini भी हो सकता है, आपकी का air sign जो है वो Gemini जो है आपके आपके लिए कोई ना कोई offer आ सकता है, जो वो person जो है वो Gemini भी हो सकता है, so Gemini and Aquarius और यह Divinely guided connection भी हो सकता है, so यह आपके soulmate भी हो सकते हैं, तो ध्यान रखिए कि आपकी life में कौन enter कर रहा है, यह already है, so आप भी you are a blessed, okay, so जो singles हैं, उनके लिए भी कोई ना कोई offer आ रहा है, क्योंकि यहां पर new opportunities का card होता है, new beginning का card है, so definitely आपके लिए personal life मे कोई ना कोई साथ ही आ रहा है, professional life की अगर मैं बात करूं, तो आप obstacles को clear out करने की जगा, आप जो है, वहां से बच कर निकलना पसंद करते हैं, so इस तरह के energy में नहीं रहा है, obstacles को clear करना है, किसी भी चीज़ को share करना चाहते है, तो उसको share करना है, भाग गया आपका साथ दे देगा, ये destiny का भी card होता है, भाग आपका साथ देगा, new beginning आएगी, new opportunities आएगी, job में, business में, और आपको इस तरह के energy में रहना है, loving, caring, understanding, energy में रहना है, एक राजा की तरह अपनी power में रहना है, ठीक है, so definitely आपके लिए बहुत सारी अच्छी opportunities आ रही है, health की अगर मैं बात क जो लोग pregnant होना चाहते हैं, तो उनको वो pregnant भी हो सकते हैं, इस साल, ठीक है, means pregnancy का card भी होता है, so अगर आप को चाहते हैं, कि आपकी जो family है, वो आगे बढ़े married लोगों की, so वो आगे बढ़ सकती है, definitely, okay, आगर मैं outcome की बात करूं, तो outcome में आप जो हैं, बहुत ज़्यादा मुझे fear में नजर आ रहे हैं, किसी चीज़ को लेके आप बहुत ज़्यादा डरे हैं, defensive हैं, यहाँ पे भी defensive दिख रहे हैं, आप मेहनत तो बहुत करते हैं, लेकिन defensive है, fearful है, किस लिए fear ले रहे हैं, आप जब divine आपके साथ हैं, सारी अच्छे opportunities आपके साथ हैं, personal life में भी अच्छा हो रहा है, so please don't worry about the things and take as a blessings of God, ठीक हैं, आपके लिए कुछ ना कुछ opportunity ज़रूर आ रही है, call, message, कुछ इस तरहें की अच्छी opportunities आपके लिए आ रही हैं, so आगे देखते हैं कि आपको divine क्या कर रहे हैं, क्या करना है इस साल आपको, आपको ऐसा लग रहे हैं कि चीजें आपके लिए बहुत ज़्यादा पोस्ट पॉन हो रही हैं, आपको ऐसा लग रहे हैं कि इस साल आपकी चीजें बहुत ज़्यादा पोस्ट पॉन हो गई हैं, so don't worry about the things, क्योंकि यहां पर मेरे पास success का card है, आपको इस साल में 2021 में success जोरू मिलेगा आचाया वो पर्सनल लाइफ में हो, प्रोफेशनल लाइफ में हो या किसी की health care regarding हो, so success यहां पर मिल रहा है, ठीक है, यहां celebration का भी card है, तो definitely यहां पर marriages का भी योग है, so marriages होंगी, ठीक है, और प्रोफेशनल लाइफ में भी celebration होगा, so बहती खुबसूरत एनरजी, I hope you like it, kindly like, share and subscribe my channel, and for personal readings, you can consult me, okay, in a whatsapp or every group, so stay happy and stay blessed,